शरीर के इन 45 बड़े बड़े रोगों को जड़ से खत्म करती है चूना और दालचीनी। नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको चूना और दालचीनी को साथ में खाने से होने वाले चमत्कारी फायदों के बारे में बताएंगे कि कैसे ये आपके शरीर के 45 बड़े बड़े रोगों का एक कारगर इलाज है। दोस्तों चूना अक्सर पान के साथ मिलाकर खाया जाता है, जबकि दालचीनी को ज्यादातर किचन में बनने वाली खाद्य चीजों में मसाले के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन अगर इन दोनों चीजों को साथ में मिलाकर खाया जाए तब इसके जो फायदे आपको मिलेंगे दोस्तों, उन फायदों को जानकर, देखकर और पाकर आप भी दंग रह जाएंगे, क्योंकि ये आपके शरीर के बहुत सारी बीमारियों का इलाज कर देगी। दोस्तों जिनको भी वात से जुड़ा कोई भी रोग है, यानी किसी के भी शरीर में कहीं पर भी दर्द है, तो उसका इससे बेहतर कोई इलाज नहीं हो सकता। जैसे जोड़ों में दर्द हो, मांसपेशियों में दर्द हो, कमर में दर्द हो, घुटनों में दर्द हो, हड्डियों में कमजोरी हो। और दोस्तों यदि आपको खून की कमी की समस्या है तब भी ये नुस्खा आपके लिए एक चमत्कारी औषधि की तरह काम करता है। दोस्तों इन सभी के लिए चूना और दालचीनी का सेवन वरदान के समान है। इसके लिए इन दोनों चीजों को आपने बराबर मात्रा में मिलाकर सेवन करना होगा। दोस्तों हमारे शरीर में जो भी माइक्रो न्यूट्रिशंस होते हैं, जैसे कि vitamin A, omega three, vitamin C, protein को, इन सभी को पचाने के लिए कैल्शियम की जरूरत होती है, जो चूने और दालचीनी के सेवन से पूरी होती है। ध्यान रखें कि आपको चूने और दालचीनी की सिर्फ एक से दो ग्राम की मात्रा का ही सेवन करना है, और वो भी दोनों को बराबर मिलाकर, और दिन में सिर्फ एक बार नियमित रूप से आपने इसका सेवन करना है। और दोस्तों यदि आप ऐसा करेंगे तब आपका जोड़ों का दर्द, कमर का दर्द, घुटनों का दर्द, कंधे में दर्द सब दूर हो जाएगा। दोस्तों यदि आपके घुटने घिसे हुए हैं और डॉक्टर ने आपको ऑपरेशन के लिए बोला हुआ है तो दोस्तों आपको उसकी भी जरूरत नहीं पड़ेगी। दोस्तों यदि टूटी हुई हड्डी है तो वो भी इससे जुड़ जाएगी। इतना चमत्कारी कारगर नुस्खा है। और आपने इन दोनों को मिलाकर सिर्फ एक ग्राम रोजाना, एक से दो ग्राम रोजाना लेना है। और दोस्तों आपको इससे घुटने बदलवाने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। और खून की कमी के कारण जो भी रोग होते हैं उन सब से भी आप बचे रहेंगे। यानी ये नुस्खा आपके शरीर के 45 बड़े बड़े रोगों का एक कारगर इलाज है। अब आपको बताते हैं, ये तो हमने बता दिया कि आपने इन दोनों को आपस में मिला लेना है, उसके बाद इसके एक ग्राम से दो ग्राम की मात्रा का ही सेवन करना है। वैसे आप एक ही ग्राम करेंगे तब आपको अधिक बेहतर नतीजे मिलेंगे। आपने इसका सेवन कैसे करना है, आपने दूध उबालना है और दूध में इसको डालना है और उसको अच्छी तरह से मिक्स करके इसका सेवन करना है। और दोस्तों ये आपके शरीर की हर तरह की बीमारी का इलाज कर देगा, आपके शरीर को निरोगी बना देगा, आपकी हड्डियों की कमजोरी का इलाज कर देगा, आपके शरीर की इम्यून पावर तक को बढ़ाने का काम करेगा, कैल्शियम की कमी का इलाज कर देगा। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी इन दोनों को अपने घर पर आज ही मिलाकर सेवन करना शुरू कर दीजिए और अपने शरीर को बिल्कुल निरोगी बना दीजिए। लेकिन दोस्तों यदि आपको पथरी बनने की समस्या है या आपको स्टोन की समस्या है, किडनी में पथरी है, तब आपने चूने का प्रयोग नहीं करना है, क्योंकि उससे आपकी यह समस्या और भी अधिक बढ़ जाएगी। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।